जयो दूद, परम कुझे स्री साने दादानी आजे अडार्मी पुन्यतिती छे, अने आजना दिवस ने सव नाद बक्तोये विवित सेवा कार्यों करीने सत कर्म दिवस तरीके उजवीने एक स्रेष्ट स्रद्दान जली अरपित करी छे, तो हवे आजना कार्यक्रमनी सरुवा पुझे स्रीना स्वागत्ती करी सु, सो प्रतम स्री नरेसबाई पटेलने नम्रविनेंती छे, स्टेज पर आवीने पुझे स्रीनू स्वागत करे, आजनो बंडारों पन तेमना तरफती छे, अने दर वर्से पुन्यतिती थिनो बंडारों तेमना तरफती होई छे स्टेज पर आविने पुझे स्री नू स्वागत करे आजना बंडारा मां तेमने सयोग आपयो छे आजना दिवस ने आपणे सत कर्म दिवस तरीके उजविरया चे तो नवनात धाम्मा पन आजे आपणे सत कर्म करीशू पुझे स्री नी प्रेणा थकी मा विमलाजन सेवा ट्रसना सोजन्य थी दिवियांगोने आजना प्रसंगे प्रेम रतनू वित्रण थसे तो सोप्रथम प्रेम रतनू वित्रण स्री नानुबाई रवजीपाई पटेल तलोधने करवामा आउसे वालेंटियर मित्रों ने नम्रविन नंती छे तेमने स्टेज पल लई आवे साचेज आजनो दिवस खुबच सुन्दर छे धीविय छे अने नाद संप्रदाई मा बहुजन हिताई अने बहुजन सुकाई अर्थे सुकोई कार्य करता होई छे अने पुजे स्री ना मार्दशन हेटर आजे एक सुन्दर मजानो कार्य करम योजाई रहो छे हाई एक सामन्य वील छेर नती परंतु साक्षात प्रेम रड़ छे काराण के एमा सद्गुरु धेव नो प्रेम समाईलो छे हावे प्रेम रड़ नू वित्रण देवसर ना मितल बेन बिकुबाई पटेलने करवा मा आऊचे पुझेश्री ना मारदशन हेटर पुझेश्री आपने एक साचो पंथ बतावियो छे एक साचो रस्तो बतावियो छे अने ते छे मानव सेवा मानव सेवा एज प्रभु सेवा छे अने आजे एना आपने शाक्षात दर्शन थे रहा छे आधना सत कर्म दिवसे प्रेम रत्म वित्राण थेरे हुछ है हवे तलोधना गायत्री बेन सुपकर भाई पतेल ने नम्रविनंतिशे स्टेज पर आवे केमने प्रेम रत्म अपड़े लित्राण पुझेश्री ना आस्ते कर्वामा उस्से बहुजन हिताई बहुजन सुखाई अर्थेव पुझेश्री हमेशा तत्पर रहे छे अने एनू ज्वलन्त उदारण अपड़े ही जोई सिख्या छे साचेज आपड़ा पत दर्स्वक आपड़ा मार्द रक्षर अने आपड़ा बंदु आपड़ा स्वजन एवा पुझेश्री ये आजे खुब सुन्दर कारिया करियो छे अने आपने पन सेविवा करवानों एक मोको आपड़ो छे साचेज सद्गुरुना सतनान धकी आजे आपड़े सतकर्म करीने मानवताने मेहकावी छे आ सेवा यगनेना फोटा सववे विचार गंगा अने फेसबुक उपर पन मुख्या छे अने पूतानी सद्गुरुना व्यक्त करी छे तो सवनों आपड़ अने आ कार्य करवा बदल अभिनेंदर तो हवे आजना प्रसंगे कुझ ये स्रीने नम्र अरच छे के पूतानी दिविय विचार गंगा प्रवाहित करे जय अव्दुरु अम नमो गुरुब्यो गुरुपादुकाब्यो आचार्यसिद्धे श्वर्पादुकाब्यो नमो श्री लक्षमी पतिपादुकाब्यो आवधूताचिंतन श्री गुरुदे वधत्ताथ डूदुकादुकादुकाद। गुरुदेवकीज्ये नौनाथषचिंतन स्री गुरुदेवदत्या यही हम सब के रदए में सच्चित अनन स्वरूप में दिव्य स्वरूप में उपस्थित ऐसे हमारे ब्रह्मलिन सद्गुरु स्री सानेनाज जी के चरणों में मेरा साश्टंग प्रणम एवं जो सनातन परंपरा है जो भोग को योग की और ले जाने वाली परंपरा है जो मानव जीवन को मृत्यू से मोक्ष की और ले जाने वाली परंपरा है ऐसी परंपाउनी परंपरा जिसे हम नाच संप्रदाई की योगिक परंपरा कहते है वैसी हमारी नाच संप्रदाई की दिव्य योगिक परंपरा के चरणों में मेरा सत्सत्नमन साथ साथ देव भूमी पुन्यसाली भूमी जो हम सब की मात्र भूमी है जिसे हम भारत भूमी कहते है और वही भारत भूमी में सिनोर गाउ में माता अन्सुया के समीप की जो तपो भूमी जिस तपो भूमी में अन्सुया के किनारे हमारे सद्गुरु ने जन्मल लिया वैसी मां अन्सुया की तपो भूमी जिसको मैं अनंत कोटी बार फ्रणाम करता हूँ साथ साथ जो भी नाद भक्त अपने घर में बैठे हुए पिछले चार-पांच महीने से लगातार गुरु देव का स्मरण कर रहे है नाद चरित्र का पाराण कर रहे है गुरुवर की विचार गंगा का श्रवन और दर्शन कर रहे है ऐसे मेरे सभी नाद भक्त उन सब को मेरा जय उदुद जय जय मचंद्र समर्थ और आदेश आज का दिवस हमारे गुरुदेव की पुन्यतिथी का दिवस है 28 अगस्ट 2020 और शुक्रवार का दिन याने आज का दिन ब्रम्लिन सद्गुरुश्री साने दैदा की 18 भी पुन्यतिथी का दिन है आज से 18 साल पीछे हम सब 2002 के साल में बहुत दुखी थे हमारे जीवन में से हमने उसी दिन बहुत कुछ खो दिया था हमारे जीवन में से हमने मानों के प्राण वायू हमने खो दिया हो जीवन का प्रकाश हमने खो दिया हो हमारे जीवन की स्रजीवन चेतना दो हजार दो अठाईस ऑगस्ट के दिन हम सबने खो दी थी क्योंकि सबको पता है और सबको श्मरण है कि दो हजार दो और अठाईस ऑगस्ट आज से अठाए साल पीछ है आज ही के दिन हमरे सद्गुरू देह से मुक्त हुए थे जीवन से मुक्त हुए थे अपने अनंत विदेह की यात्रा में वो निरंतर विहर कर चुके थे थे अपने अनं जिसे भोक्तिक जीवन के रूप में मुरुत्यू कहां जाए अध्यात्मिक जीवन के रूप में उसे मुक्ष कहां जाए और योगिक जीवन के रूप में उसे निर्विलकल्प समाधी, पूर्ण समाधी, सुन्य समाधी कहां जाए याने हमारे सद्गुरू आज से अठा सा सुन्य समाधी की अवस्था में परमात्मा के सुरूप ब्रमलिन हो चुके थी। लेकिन हम सब माया के मंदनों में होने के कारण, बहुत जो भी योगी क्रिया या जो आध्यात्मिक प्रक्रिया थी। उसे हम ने या पूरी दुनिया ने शायद मृत्यु ही समझा था। लेकिन आज अठ्रा साल बाद हम सब यह मान चुके हैं। अठ्रा साल से उनकी विदेह में रही चेतना का अनुभव। जब आप आज हम परोख्ष रूप से कर सकते हैं। तब आज हम मानते हैं, स्रद्धा से मानते हैं। कि हमारे सद्ध्गुरू, सूरत समाधी, समान समाधी, पूल्न समाधी, शक्ति रूपेन संस्थिता, विश्व के कन-कन में, शक्ति स्वरूप, ब्रह्म चैतन्य स्वरूप होगे, स्थापित हो चुके, है और थे. तब सायद हमारी समझ बहुत कम थी, आज 18 साल के बाद बारम बार उनका अनुभव करते हुए हम मानते हैं, कि वो युगों पहले से भी थे, शरीर के रूप में भी हम सब के साथ रहे, और शरीर शोड़ने के बाद आज भी, आज की परिष्थिती में भी, आज के समय में भी, हमारे सद्गुरु साने दादा, हम सब के रदई में, प्रेणा के रूप में विराजमान है। अठरा साल से जो मैं चला रहा हूँ, वो सिर्फ मेरा देह कारिय करता है, लेकिन जो प्रेणा का स्त्रोत्र है, जो स्पूर्णा के संकेत है, वो सभी संकेत, प्रेणा, उनके द्वारा ही दी गई है। और इसलिए लोक सेवा के मध्यम के रूप में आज भी ये सेवा अवीरत चालू रही है। उन्होंने जो नात्संप्रदाए की परंपरा का दीप प्रक्टाया था, तेईस एप्रिल 89 में, तब अगर वो प्रवचन आपके पास हो, तो उसे सुनिएगा। वो प्रवचन में उन्होंने कहा था, कि मैंने ये परंपरा का दीप मैंने प्रजुलित कर दिया है, अखंड रखना आपका काम है। और यही संकितिक सूचन आज भी आप देख सकते हैं, कि उन्होंने जो दीप प्रजुलित किया था, हम सब की स्रद्दा ने, हम सब की भक्ती ने, हमारे अंदर के कर्तव्य भाव ने, या हमारे अंदर के शिष्य भाव ने आज भी उसे अखंड रखा है। तो आज का दिन अखंड दिन है सत कर्म करने का दिन। आज का दिन पूर्ण रूप से उनके जीवन, उनकी प्रेणा का अनुभव करने का दिन है। और आज का दिन कल के नए दिन के लिए एक नई उर्जा प्राप्त करने का दिन है। और आज भी उनकी उर्जा हमें हमारे जीवन में प्राप्त हुती है। इसलिए में इतना ही कहना चाहूंगा, कि सत्कर्म करते रहे, प्रतेक जीवों के सिवा करते रहे, दर्मा अचरन करते रहे, कि जिसके कारण हम हमारे सद्गुरु को हमारे साने दादा को एक सच्ची सरद्धन जली दे सके। शास्त्रों ने करहा है कि स्रेयस्च, प्रेयस्च, मनुष्यानाम, स्तत्वाह, कि दो मार्ग होते हैं जीवन में, एक स्रेयस मार्ग और दूसरा प्रेयस मार्ग। स्रेयस मर्ग का अर्थ होता है लोक सिवा करना, दर्माचरन करना, अपने जीवन का उप्योग दूसरों के लिए करना, जहां से हमें स्रेय प्राप्त हो, और प्रेयस्च का अर्थ होता है, हमें जो पसंद आये, हमारी जिसमें पृती हो, वो मार्ग के उपर चले जाना, आज ह कि हमारी प्रिती दन में है, हमारी प्रिती प्रिष्टा में है, हमारी प्रिती संसार में है तो जहां हमारा प्रेई बसा हुआ है उस प्रेई के मार्गे के उपर चले जाना और एक जीवन को जहां स्रेई प्राप्त होता है ऐसे स्रेई के मार्गे उपर चले जाना और ये दो मार्ग में से हमारे गुरुदेव ने स्रेई का मार्ग चुना कि दुनिया में जन्म लेके धन तो हर कोई कमा लेता है दुनिया में जन्म लेके संसार हर कोई बसा लेता है दुनिया में जन्म लेके अपनी रुची अपने भोग हर कोई भोग लेता है क्यों न मैं मेरे गुरु मच्छंदर नात की प्रेणा की राह के उपर चलते हुए जीवन में स्रेई प्राप्त करू मेरे नात परंपरा का में प्रेम प्राप्त करू और मेरे धर्म का में जागरन करू और इसलिए हमारे गुरुदेवने स्रेय मार्ग प्राप्त किर लिया। स्रेय मार्ग को ही पसंद किया। और वही स्रेय मार्ग आज हमारे आस्रम में भी बहुजन हिताय, बहुजन सुखाय के रूप में चालू है। वो परंपरा मैंने भी सत कर्म के रूप में चालू रखी है इसलिए जो स्रेय मार्ग योग मार्ग के संदर्भ में हमें दिया है सत्संग मार्ग के संदर्भ में हमें दिया है हमें उसी स्रेय मार्ग के उपर चलते हुए अपने गुरु को हमारे गुरु को अपने भगवान को हमें सर्चिय सद्दान जली दिनी आज हर कोई दर्म जागरान की बाते करता है दर्म के संवरक्षन की बाते करता है दर्म के परित्रान की बाते करता है लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए कि दर्म के लिए लड़ने से दर्म कभी बचता नहीं दर्म का प्रचार और प्रसार करने से भी कभी दर्म फैलता नहीं अपने आप दर्म से जीने से भी कभी दर्म का परित्रान होता नहीं दर्म का परित्रान कैसे होता है दर्म का सवरक्षन कैसे होता है दर्म का फैलाव कैसे होता है यह अगर देखना हो तो प्रैम मुर्ती दादा का जीवन चरित्र एक बार नहीं अनेक बार पढ़िए कि अपनी वाणी के द्वारा अपने वर्तन के द्वारा अपने पास आने वाले प्रत्येक व्यक्तित्व के मुल्भुत संस्कारों के सिंचन में उन्होंने दर्म की स्थापना की दियात में, गाउं में, जो लोगों के पास पूरी शिक्षा नहीं थी, लोगों के पास खाने के लिए अनाज नहीं था, पहनने के लिए कपड़े नहीं थे, बहुत-बहुत प्रकार से दर्मपरिवर्तन हो रहा था, यह सब होने के बाद भी, हमारे गुरुदेव गाउं गाउं घुमें, जुपड़ी जुपड़ी में वो गए, और वहां जाके, प्रत्येक व्यक्तित्व के संस्कार के मूल में, उन्होंने धर्म की स्थापना गी, यानि धर्म का स्वरक्षन संस्कारों के मूल में धर्मस्थापना करके हो सकता है, धर्म का स्वरक्षन मनुष्य के मानस के संस्कारों में धर्मस्थापना की बाते करके उजागर किया जा सकता है, और धर्म का प्रसार और प्रचार प्रतिक व्यक्ति को अध्यात्मिक रूप से प्रवचन के द्वारा अध्यन के द्वारा बोधमई संस्कारों के द्वारा उनके रदई में किया जा सकता है हमारे सद्गुरु ने बाईहा अडंबर न करते हुए कभी किसी पेपरों में बड़े बले आलेख न छपवाते हुए कभी किसी टिवी या चैनल के माध्यम के उपर प्रवचन न करते हुए अधिक व्यक्तित्व के संस्कार के मूल में धर्म का सिंचन किया जैसे स्वामी रामकुष्ण परवफंस द्वने किया थीक wie हमारे सन्ध गुरु ने भी हजजरों और लाखों हमारे horrifying के भाय बेनों के संशकारों के मूल में धर्म की स्थापना की और लोग Hack सकते है कि उनको मानने वाले हैं उनको प्रेम करने वाले हड्यू उनको चाहने वाले हरकोई सनातन आत और में लो पझेकी कील की आज भी जूड़े हुए हैं तो मोन रहे के दर्म के लिए उन्होंने बहुत कारिय किये बहु जन हिताई बहु जन सुखाई प्रत्यक प्रत्यक मध्यम से उन्होंने अपने जीवन का उप्योग श्रे सब आगी मार्यक के उपपर सत कर्म के पीछ लगाया है तो आज हम सब भाग्यसाली है कि हम ऐसे अध्यात्मिक गुरु के शरन में जुड़े हैं हम सब भाग्यसाली है है कि हम वियुगी क्षोना की प्रवाह में हमारी कस्ति हम चून आगे ले जा रहा है।ś तो उनकी परीणना धिए भी अगे भी हमें जीवन में बहुँर कुछ आगी करना है, जीवन में जीना है।Just इतना ही है, उनको याद करते हुए करतेote हैं। जीवन में मैंने कुछ च्चिया अपय। ऐसा अहमभाउ में न लाए। हमारे गुरु देव का जीवन ऐसा ही था कि कभी भी उन्होंने कहीं भी किसी जगे भी या किसी किताब में भी न लिखा और न कहा कि मैं कुछ करता हूँ वो हमेशा यही कहते थे कि जो कुछ हो रहा है गुरु महराज की कुर्पा से हो रहा है जो कोई कुछ कर रहा है मेरे गाओं के प्यारे भक्त बहुत कुछ कर रहे है लेकिन कभी भी उन्होंने मैंने कुछ किया यह अहंकार अपनी वानी के और वरतन में नहीं लाए हमें भी ऐसे ही करना है कि हम जो भी कुछ कर रहे है मैंने किया यहंकर नहीं, यहंकर चाहिए ही नहीं, मैंने कुछ नहीं किया, उसकी दया थी, तो मैं कर सका, यानि उसने करवाया, अहम नहीं, त्वम, त्वम भाव में रहके हुए, हमें स्री मारक के उपर, हमें चलना है, और इसलिए आज मैं जरूर कहना चाहूंगा, कि काबिल नहीं, काबिल नहीं है मेरी नजरे तेरे दिदार के लिए, यह तो तेरी रहमत है, या यह समझू के यह तो तेरी महबत है मेरे लिए, कि तुने अपना रूख मेरी और मोड़े हुए रखा है बस इतने से आप समझ जाएए कि अरजुन को विश्वरूप दिखे ये अरजुन की काबिलियत नहीं थी कि अरजुन को विश्वरूप दिखे ये अरजुन की काबिलियत थी तो नहीं नहीं थी कुर्ष्णा ने उसकी और रुख मोड के रखा था तब जाके अरुजुन ने देखा क्या गोरखनात की ऐसे साधना थी कि मचंदरनात उसे दिखे वो डूंडते थे लेकिन गोरख की ऐसे साधना थी कि वो मचंदरनात को देख पा है कभी नहीं, बिल्कुल नहीं यह तो मचंदरनात ने उसकी और रुख मोड के रखा था तब जाके गोरखनात मचंदरनात को मिल पाए क्या विवेका नंद की ऐसी ध्यान अवस्ता थी कि रामकृष्ण परोहनस को समझ पाए, मिल पाए तो नेवर, कभी नहीं यह तो रामकृष्ण परोहनस ने अपना रुख विवेका नंद की और मोड के रखा था तब जाके विवेका नंद को रामकृष्ण परोहनस मिल पाए ठीक वैसे ही क्या राधा की नजरों में कृष्ण को परखने की या देखने की हिम्मत थी या काबिल्यत थी तो कदाचना कभी नहीं यह तो कृष्ण ने अपना रुख राधा की और मोड़े हुए रखा था या क्या मीरा की गान में या मीरा की भक्ती में ऐसा कोई भाव था क्या इतना कोई भाव था कि पाँच हजार साल पहले का कृष्ण उसके सामने आखड़ा हो तो नहीं हो ही नहीं सकता यह तो कृष्ण ने अपना रुख मीरा की और मोड़े हुए रखा था कृष्ण की महबबत कृष्ण का प्रेम मीरा राधा या कृष्ण की और रुख कर गया था या कृष्ण ने अपना रुख रखा था इसलिए वो सब देख पाए तो यह इतना ही समझे कि मैं अगर कुछ करता हूं या आप अगर कुछ करते हैं त्या क्या हमारी ऐसी आउकात है कि हम उसके लिए कुछ कर सकें कभी नहीं नेवर नको हो ही नहीं सकता हमारी कोई आउकात नहीं यह तो प्रेम है उसका उसकी मुहबबत है उसकी रह्मत है उसकी करुणा है कि उसने अपना रूख हमारी और मोडे हुए रखा है तब जाके हम कुछ कर सकते हैं हम उन्हें अपनी स्रद्धानजली भी तब जाके दे सकते हैं इसलिए मेरी कोई काबिलियत नहीं मेरी नजरों की कोई आउकात नहीं कि मैं उसे देख लू बस ये तो मोहबबत है उसकी मुझपर कि उसने अपना रूख मेरी और मोडे हुए रखा है हमारे सद्गुरु ने अपना रूख ऐसी विकट परिष्टितियों में भी हमारी और मोडे हुए रखा है इसलिए आज ये माध्यम से एक दूसरे के दर्शन हम सब कर पा रहा है इसलिए आज हमारे गुरुवार की प्रणाली को हम निशंक रूप से निर्विवाद रूप से हम निर्भाइता से हम वहन कर सकते हैं और इसलिए आज यहां जो कुछ भी हो रहा है वहां से लोगों की और हम लोग सेवा पहुंचा सकते हैं आज भी यहां प्रेमरत का अरपन किया गया यह प्रेमरत हम हमारे गुरु के समरण में जो दिव्यांग है उसको हम देते हैं और हम प्रमात्मा को मैं इतनी ही प्रात्ना करना चाहूंगा कि ऐसी अनेएक प्रकार की सिवाए बस वो हम से करवाए हमारी कोई काबिल्यत नहीं लेकिन उसकी मोहबत है कि उसने अपना रूख मेरी और मोड़े हुए रखा है उनकी नजर हमारे उपर है तो यही हमारे लिए रह्मत है तो आज के दिन अठावी पुन्यतिती के दिन हम सब दो हाथ जोड़के हुए गुरुदेव के चरणों में प्रात्ना करते हैं कि जाने अन जाने में अगर हमसे कोई भूल हुई हो कोई चूक हुई हो तो हमें माफ करना लेकिन यह तो तेरी महबत है तेरी रह्मत है कि तूने अपना रुख मेरी और मोड़े रखा है बस आपकी कृपा आपके दर्शन आप हमें देते है हमें होते है आपकी कृपा हमारी और बहती है यह बहुत बड़ा उकार है आप आपकी कुरुपा हमारी उपर रखे आपका सनिद्य हमें प्राप्त हो हमारे परिवार को आपके दिव्य संसकार प्राप्त हो कि हम हमेशा हमेशा के लिए आपकी और आपके चर्णों की और जुड़े हुए रहे ऐसी कुरुपा हमें दीजी सबी भक्तों का रक्षन कीजिए जो भक्त जहां कहीं भी है उसका सवरक्षन कीजिए हमारे राष्टर को समुरुद्ध कीजिए और विश्व के उपर जो महमारी के रूप में जो संकट आया है ये संकट से पूरे विश्व को मुक्त कीजिए एसी समस्टी कल्यान की भावना से आज हम सब अठावी पुन्यति थी के अउसर पर हमारे ब्रमलीन सद्ध गुरू सुरी साने नाद जी के चरणों में बारम बार प्राथना करते है और मन से उनके चरणों में सरदान जली अरपन करते है कि दिन प्रती दिन हमारी भावन ऐह और ध्रण हो है आपके प्रति हमारी स्रद्ध निष्था में परिवर्तित हो और जो भी कारिय आपने हमारे लिए छोड़े हुए रखे है यह श्रे मार्ग के उपपर हम आगे बड़े और आपका आपके प्रेम का श्रे हम प्राप्त कर पाए ऐसी हमें सद्ध बुद्धि दीजिए ऐसी प्रात्ना करते हुए स्द्धा पुर्वक हम उमके चरणों में गुरुदे वदत्त गुरुदे वदत्त गुरुदे एक बार आख बंद गर के मेरे साथ सद्गुरु सानेनाथ गायतरी का हम सब पाथ करे अम बद्दा इच करवानों से अम बद्दा इच करवानों से सानेनाथाय विद्महे आनन्दकंद अनन्दकंद स्वरुपाय धीमही तन्व प्रेम मुर्थे प्रेम मुर्थे प्रेचो द्यातर अम् अम् चैतन्या सानेनाथाय नमहा सानेनाथाय नमहा ओम् पूर्णमदह पूर्णमदह पूर्णमदम पूर्णात पूर्ण उदच्यते पूर्णात पूर्ण उदच्यते पूर्ण स्यपूर्णमदाय पूर्णमदमदाय पूनमे वावशिष्यते पूनमे वावशिष्यते ओम शांति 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 ओम शांति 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 आज की पुन्यतिति के उसर पर हमारे नाच संप्रदाई के सभी भक्त गण सभी धर्म प्रमि बैवेन इन सब को मेरा जय वदूत जय जय मचंडर समर्द और अदेश एक वार साने नाद पंत अलाख निरंजन अदेश आदेश आदेश एक वार छोटे दादा की जय कर दो दो.